और बीजेपी के वरिष्ट नेता विने कटियार आयोध्या पहुंची हैं रामलला की दर्शन उनकी और से किये गए दर्शन करने के बाद विने कटियार ने कहा कि श्री रामलला की दर्शन हमेशा ही सुखद होते हैं उन्होंने का कि राम मंदिर को भविता और देविता मिलने का दिन आ गया है मंदिर निर्मान के लिए पियम मोदी जल्द ही ट्रस्ट बनाएंगे उन्होंने ये भी बताया कि इसके लिए कोई नया ट्रस्ट नहीं बनेगा जो ट्रस्ट पहले था उसी में बदलाफ किया जाएगा इसके बाद सोमनात की तर्ज पर मंदर निर्मान के लिए ट्रस्ट बनेगा विने कटियार ने कहा नहीं बहुत सुपध दर्शन हुए और बहुत अच्छा लगा अब दिन आ गया भविता और दिविता देने का और जितने जल्दी ट्रस्ट हमारा बन जाए जानमंत्री जी को तैकरना है उसे नहीं जल्दी यहां पर काम की शुरुवात यह हो जाएगी और यह जाल जनजाल इसे मुक्ति मिलेगी यहां भी सब दर्शन तो करी रहे हैं अच्छे से दर्शन हो रहे हैं किसी कोई कर्षणाई नहीं हो रही है तो यह तो भी चलता रहेगा निर्मान काम तो समय लगता है भुने में और मैं समस्ता हों कि जतने जल्दी हो सकेगा नि